किसान भाइयों, मेरा 25 साल का खेती के अंदर एक्सपीरियंस बोलता है कि गेहूँ की पहली सिंचाई करते वक्त ये निर्धारित हो जाता है कि अब की बार आपके खेत के अंदर से गेहूँ का कितना उत्पादन होने जा रहा है। पहली सिंचाई के अंदर अगर आपने एक छोटी सी भी गलती कर दी तो आपका उत्पादन निश्चित तौर पर घटेगा ही घटेगा। पिछले साल मेरे पास एक किसान भाई का फोन आया, वो बोला, भैया मैंने अपने गेहूँ के खेत में पहले सिंचाई जैसे कि उसके बाद मेरा जो गेहूँ है वो एकदम से उसकी ग्रोथ रुक गई और कहीं ना कहीं उसका जो उत्पादन आखिर में निकल के आया वो और सालों के अपेक्षा बहुत ही नीचे निकल के आया। चूंकि हमारे देश के अंदर अक्सर हमने ये पढ़ा है, ये सुना है और हमारे कृषि वैज्ञानिकों का भी यही मत है कि जब आपका गेहूं की बुआई किए हुए 21 दिन हो जाए उस टाइम पर आपको पहले सिंचाई कर देनी चाहिए। तो क्या दोस्तों हमें पहली सिंचाई 21 दिन पर ही करनी चाहिए या फिर इससे पहले या बाद में करनी चाहिए? साथ ही अगर आपने गेहूं की बुआई करते वक्त अपने खेतों के अंदर बेसल डोज में डीएपी या कोई और खाद उर्वरक उस टाइम पर आप नहीं डाल पाए तो क्या हम इन सभी खाद उर्वरकों की, इन सभी पोषक तत्वों की पूर्ति पहले सिंचाई करते वक्त पूरी कर सकते हैं? तो दोस्तों आज इन सभी प्रश्नों के जवाब लेके हाजिर हूं मैं इंद्रपाल यादव। स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Desh ki jaan hamare kisan चैनल पर। आप लोगों से मेरा निवेदन है कि वीडियो कंप्लीट देखिए, इसको स्किप बिल्कुल मत कीजिए। और साथ ही जो भी किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए या जिन किसान भाइयों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों बात करते हैं अपन हमें गेहूं की इस पहली सिंचाई किस वक्त करनी चाहिए।
दोस्तों वीडियो में
आगे बढ़ने से पहले बात करते हैं गेहूं की एक शानदार वैरायटी के बारे में। देखिए हमारे चैनल पर काफ़ी दिनों से कुछ किसान भाइयों को कमेंट आ रहे थे कि भैया हमें इस टाइम पर अपने खेतों में कौन सी गेहूं की वैरायटी लगानी चाहिए। तो ये जो समय चल रहा है दोस्तों बहुत ही अनुकूल समय। इस टाइम पर ना तो आप अगेता इसको बोल सकते हो ना इसको पछेता बोल सकते हो। तो मैं आप लोगों को अगेते और पछेता दोनों समय पर लगाई जाने वाली देहात कंपनी की डी डब्ल्यू एस सात सौ सतहत्तर वेराइटी के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसकी एक नहीं अनेकों विशेषताएं, जैसे कि इसके पौधे की जो लंबाई है वो नब्बे से पंचानवे सेंटीमीटर होती है, जिसकी वजह से पौधे विपरीत परिस्थितियों में भी अगर अपन सिंचाई करते हैं तो पौधे नीचे जमीन में गिरते नहीं आड़े। और साथ ही ये येलो रस्ट और व्हाइट रस्ट, मतलब ये पीला रतवा और भूरा रतवा के प्रति सहनशील वैरायटी है। इसके अलावा दोस्तों इसकी जो बालियां हैं वो लंबी, आकर्षक और मजबूत होती है, जिसके अंदर दाने होते हैं ना वो ऊपर तक भरे हुए होते हैं। अगर अपन 1000 दानों की बात करें तो उनके अंदर लगभग 48 ग्राम तक का वजन होता है। इस बीज से लगे हुए खेत के अंदर अपन देखते हैं कि एक पौधे से और अनेकों कल्ले हैं ना वो निकलते हैं। तो जिस खेत के अंदर और जिस वैरायटी के अंदर एक पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले निकलते हैं उस वैरायटी का आप लोगों को पता होगा उसका उत्पादन है वो स्वतः ही ज़्यादा निकलता है। तो इस वैरायटी के अंदर भी यही विशेषता है। इसके अलावा दोस्तों इस गेहूं से बनी हुई चपातियां हैं ना वो खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होती है, एकदम सफ़ेद होती है। इस वैरायटी को अपन अगेता और पछेता दोनों समय पर लगा सकते हैं। आप बात करें दोस्तों इसकी बीज मात्रा की, तो हम अगर अगेते समय पर इस वैरायटी को अपने खेतों में लगाने जा रहे हैं तो 40 किलो पर एकड़ के हिसाब से इसकी बिजाई करनी है। अगर अपन पछेते समय पर इसकी बिजाई करने जा रहे हैं तो उसमें आप 10 परसेंट बीज है ना वो आप बढ़ा के बिजाई कर सकते हो, जैसे कि आप 45 किलो बीज पर एकड़ के हिसाब से अपने खेतों के अंदर बिजाई कर सकते हो। दोस्तों, इस बीज से बोए हुए खेतों के अंदर पैदावार है ना बहुत ही शानदार निकलती है। अब बात करते हैं इस बीज को अपन कहाँ से कलेक्ट करें, तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके आप अपने नज़दीकी देहात केंद्र का पता कर सकते हो। आप अपने नज़दीकी देहात केंद्र पर जाके और इस बीज को, मतलब आप डी डब्ल्यू एस सात सौ सतहत्तर बीज को लाके अपने खेतों के अंदर बिजाई कर सकते हो। जहां तक मेरा जो एक्सपीरियंस बोलता है, मेरे जो रिसर्च बोलते हैं, चूंकि मैं अपने खेतों के अंदर हर साल कुछ नया करता हूँ, कुछ नए नए एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ, तो खेत के अकॉर्डिंग आपकी मिट्टी किस तरह की, उसके अकॉर्डिंग आपको पहले सिंचाई करनी। अगर आपने अपने खेतों के अंदर अक्टूबर माह के आखिरी वीक में या फिर नवंबर माह के फर्स्ट वीक में गेहूं की बुआई की है तो आपको 21 दिन के बाद गेहूं उखाड़ के देखना है। गेहूं उखाड़ के आप देखोगे तो उसके अंदर आप देखोगे कि क्राउन रूट है वो बन चुका होगा, और क्राउन रूट बनने के बाद उसके अंदर नीचे जो जड़ें हैं ना वो नीचे लगातार जमीन के अंदर चलती जाएगी। जब आप उसके अंदर सिंचाई कर दोगे तो उसके अंदर जो क्राउन होता है, जो उसका ताज होता है, वहां से उसमें नए नए कल्ले निकलने स्टार्ट हो जाएंगे। बाकी दोस्तों, वैसे सही समय अगर मैं आप लोगों को बताऊं, अगर आपका खेत एकदम हरा भरा है इक्कीस दिन के बाद भी, उसमें पानी की आपको ऐसा लग रहा है कि यार अभी तो कोई ज़रूरत है नहीं, पाँच सात दिन और ये झेल जाएगा, या पाँच सात दिन बाद अगर अपन इसके अंदर पानी लगाएंगे, सिंचाई करेंगे तो शायद ज़्यादा बेहतर होगा। वो आपके खेत के अंदर देखने से पता चल जाएगा। अपन ऐसा नहीं बोल सकते एक साथ कि आपको इक्कीस दिन में ही सिंचाई करनी है, या फिर मैं ऐसा भी नहीं बोल सकता हूँ कि आपको तीस ही दिन में सिंचाई करनी है, क्योंकि अगर आपके खेतों के अंदर बीमारी लगी हुई है, जैसे कि मोलिया रोग लग जाता है जिसके अंदर पौधे हैं वो पीले खड़े हो जाते हैं शुरुआती चरण में। जैसे आपकी फसल 18-20 दिन की होती है तो आप देखोगे कि कहीं-कहीं पर जो है ना एक स्पॉट से बन जाते हैं, कहीं पे पीले स्पॉट हैं, कहीं पे पौधों के अंदर आप देखोगे तो लाल कलर के पौधे हो जाते हैं, और कुल मिला के पौधे हैं ना वो वहीं के वहीं रुक जाते हैं, उसकी ग्रोथ है ना वो रुक जाती है। आप उनको उखाड़ के देखोगे तो उसके अंदर आपको जड़ दिखाई नहीं देगी, बिल्कुल हल्की जड़ दिखाई देगी। तो उस अवस्था के अंदर आप ये समझ लीजिए उसके अंदर मोलिया रोग भी लगा हुआ है, या फिर उसके अंदर आप ये समझ सकते हो कि आपके खेत में नेमेटोड की समस्या है, या फिर आपके खेत में दीमक की समस्या है। तो उस अवस्था में आपको सिंचाई जल्दी कर देनी है। आपको ये इंतजार नहीं करना है कि आपकी फसल पच्चीस दिन की हो, सत्ताईस दिन की हो, तीस दिन की हो। तो उस अवस्था में अगर आपकी फसल अट्ठारह दिन की है, बीस दिन की है, बाईस दिन की, तो भी आपको सिंचाई कर देनी है। और सिंचाई करते वक्त आपको मैं आगे बताऊंगा आप लोगों को क्या कुछ करना है। इसके अलावा दूसरी स्थिति अपन को ये भी देखनी है दोस्तों, अगर आपकी फसल 20, 22, 25 दिन की हो चुकी है और आप देख रहे हो कि यार दिन के अंदर जो हमारी फसल है वो कहीं ना कहीं मुरझा रही या फिर ग्रोथ को रोक के खड़ी हो चुकी है और अपन देखते हैं खेत में तो नमी है वो बिल्कुल दिखाई नहीं दे रही, तो उस अवस्था में भी आपको 30 दिन का इंतजार नहीं करना है, 27 दिन का इंतजार नहीं करना, आपको अपने खेतों के अंदर सिंचाई कर देनी है। आपको ये देखना है अगर हमारे खेतों के अंदर बढ़िया से नमी है, पौधा है बढ़िया से एकदम शानदार चल रहा है, दिन प्रतिदिन हमारा खेत एकदम लबालब भरता हुआ आ रहा है, उसके अंदर जो हरियाली एकदम छाती आ रही, तो आप रुक जाइए, आप 30 दिन का इंतजार कीजिए, आप 28 दिन का इंतजार कीजिए, आप 29 दिन का इंतजार कीजिए, उस अवस्था में आप सिंचाई कीजिए। फिर देखिए आप अपने खेत के अंदर कल्ले है ना वो बहुत ज़्यादा निकलेंगे। अपेक्षा आप 21 दिन, 18 दिन, 19 दिन, 22 दिन की जो खेतों के अंदर सिंचाई करोगे ना, उनसे कहीं ज़्यादा कल्ले आपके खेतों के अंदर निकलेंगे। लेकिन निकलेंगे उन्हीं खेतों के अंदर जिन खेतों के अंदर ताकत होगी, जिन खेतों के अंदर अच्छे से जुताई की हुई होगी, जिन खेतों के अंदर अच्छे से नमी होगी। अब बात करते हैं दोस्तों अपन को पहले सिंचाई करते वक्त कौन कौन से खाद उर्वरक डालने। देखिए अगर आपने बेसल डोज में जब आपने गेहूं की बुआई की थी उस टाइम पर डीएपी खाद का प्रयोग नहीं किया, पोटास खाद का प्रयोग नहीं किया, सिंगल सुपर फास्फेट खाद का प्रयोग नहीं किया, तो आप इस अवस्था के अंदर, क्योंकि अपन देख रहे हैं एक दो सालों से जब अपन फसल की बुआई करते हैं उस टाइम पर इन खादों की किल्लत हो जाती है और किसान है ना उस टाइम पर इन खादों को बो नहीं पाता, उसके बाद फिर बाद में उसकी फसल है ना बहुत कम उत्पादन देती है। बिल्कुल देगी भैया, आप जब पहले सिंचाई कर रहे हो और आपकी अगर व्यवस्था इस टाइम पर होगी डीएपी की, सिंगल सुपर फास्फेट की या पोटास की, तो आप इस टाइम पर भी अपने खेतों में डाल के ऊपर से छिटक के और फिर आप ऊपर से पानी दे सकते हो। भाई बराबर काम करेगा। मैं आप लोगों को विश्वास के साथ बताता हूँ, मैंने ये एक्सपेरिमेंट करके देखा हुआ है। हाँ ये ज़रूर है कि जो वो गेहूँ निकल के आए थे ना, जर्मिनेट हुए थे, और उसके बाद आप जब अपनी फसल को देखोगे हरा भरा है, लेकिन इसमें जब आप सिंचाई कर दोगे ना दोस्तों, तो आप देखोगे अगले जो सात से आठ दिन या दस दिन होंगे ना, उसके अंदर आपकी जो फसल है ना एकदम हरी भरी हो जाएगी। तो अगर आपने बेसल डोज के अंदर ये खाद नहीं डाले तो आप इस अवस्था के अंदर डाल दीजिए। जैसे कि देखिए इस तरह से ये खेत हमारा सूखा हुआ खेत है, इसमें अगर कोई भी अपन खाद डाल देंगे ना यहाँ पर, तो कोई भी खाद अपन छिटकेंगे इसमें तो वो सारे खाद है ना वो इस मिट्टी के अंदर आ जाएंगे। जब पानी देंगे अपन तो पानी से ये मिट्टी है ना दब जाएगी, खाद वो नीचे जमीन में चला जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपने अपने खेतों के अंदर बेसल डोज में सभी खाद दे दिए थे तो आप अपने खेत के अंदर ऊपर से यूरिया और जिंक जिंक अपने खेतों के अंदर जरूर डालें, क्योंकि हमारे देश के अंदर जो रकबा है ना लगातार घटता आ रहा है और अपन गेहूं के ऊपर गेहूं बोते हैं या फिर एक साल गेहूं बोया, दूसरे साल अपन ने कोई फसल चक्र अपनाया, फिर अगले दो तीन साल अपन गेहूं बोते हैं, तो आप जिंक है ना वो ज़रूर अपने खेतों के अंदर डाल लीजिए। सात किलो तैंतीस परसेंट वाला और दस किलो इक्कीस परसेंट वाला आप पैंतीस से चालीस किलो यूरिया के अंदर पर एकड़ के हिसाब से मिला के पहले फेंक के अपने खेतों में और फिर सिंचाई कीजिए। अगर आपके खेतों के अंदर कहीं पर भी पीलापन दिखाई दे रहा है या फिर लाल कलर के पौधे दिखाई दे रहे हैं, मतलब मोलिया रोग की शिकायत आपको दिखाई दे रही है या फिर दीमक की शिकायत दिखाई दे रही है, तो आप कॉन्फिडोर इसी यूरिया के अंदर मिला के अपने खेतों के अंदर डाल दीजिए। अगर आपके खेत नमकीन है, आपके खेत के अंदर कलराटी मिट्टी है, तो आप इन्हीं खादों के अंदर सल्फर होती है जो नब्बे परसेंट, तीन किलो चार किलो पर एकड़ के हिसाब से इन्हीं खादों में मिला के डाल दीजिए और फिर आप सिंचाई कीजिए। इससे क्या होगा कि आपके खेत के अंदर जो मिट्टी है ना, जो कलराठी मिट्टी होती है, उसके अंदर जो मिट्टी है ना वो सख्त हो जाती है पानी देने के बाद, या फिर जिन खेतों के अंदर चिकनी मिट्टी होती है ना, हार्ड सोइल होती है, तो उनमें पानी देने के बाद और जहाँ पर पानी भर जाता है जैसे कि कोनों के अंदर, तो वहाँ पे मिट्टी बिल्कुल एकदम सख्त हो जाती है और वहाँ पे फसल है ना पीली हो जाती है, मतलब ज़्यादा वो ग्रोथ नहीं कर पाती। और अगर आप इस टाइम पर सल्फर डाल दोगे ना तो उन मिट्टियों के अंदर जो मिट्टी है ना थोड़ी उथली होगी, और जितनी उथली मिट्टी होगी उतनी ज़्यादा गेहूं की फसल की जड़ों के अंदर वायु संचरण होगा, और जितना ज़्यादा वायु संचरण होगा ना उतने ही पौधे हैं ना वो ज़्यादा ग्रोथ करेंगे। तो दोस्तों आप इस टाइम पर पहले सिंचाई करते वक्त इन बातों का ख्याल कीजिए और अपने खेतों के अंदर बढ़िया उत्पादन लीजिए। धन्यवाद।